Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE। इस साल दिवाली 12 नवंबर की है। मैं इस वीडियो को 18 अक्टूबर को अपलोड कर रही हूँ। अगर आप लोग इस वीडियो को 21 या 22 अक्टूबर तक भी देख रहे हैं तो भी इस साल की दिवाली से पहले आप लोग 21 डेज चैलेंज कंप्लीट करके दुगनी खुशी के साथ इस साल की दिवाली सेलिब्रेट कर रहे होंगे। मेरे 21 डेज चैलेंज के अंडर मैं आप लोगों को 7 टास्क दे रही हूं जिसे आपको अगले 21 दिन तक डिसिप्लिन में रहते हुए फॉलो करना है। सबसे पहले मैंने हर स्ट्रैटेजी वीडियो में आप लोगों को कहा है कि डेली के टारगेट्स रखा करो। दिन शुरू होने से पहले तुम्हें पता होना चाहिए कि आज मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY के कौन-कौन से टॉपिक्स करने वाला हूं। जिस भी दिन तुम इस वीडियो को देख रहे हो उस दिन से लेकर अगले 21 दिन तक तुम लोग हर रात सोने से पहले अगले दिन फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY के कौन-कौन से टॉपिक्स तुम पढ़ने वाले हो उसका प्रॉपर डेली चार्ट बनाओगे, ताकि सुबह उठते ही तुम्हारे पास तुम्हारा प्लान रेडी हो कि आज मुझे ये सभी टास्क कंप्लीट करने हैं। कई बार ऐसा होगा कि तुम लोग अपना डेली का टारगेट टाइम पर कंप्लीट नहीं कर पाए, इसीलिए अगले 21 दिन तक तुम्हारे पास वीकली प्लान रेडी होना चाहिए कि इस वीक मुझे BIOLOGY के फॉर एग्जांपल 2 चैप्टर्स करने हैं, केमिस्ट्री का एक चैप्टर करना है, फिजिक्स का एक चैप्टर करना है। इससे क्या होगा, भले ही हो सकता है तुम्हारा मंडे का जो टारगेट था वो टाइम पर कंप्लीट नहीं हो पाया, लेकिन तुम्हें पता है इस हफ्ते का मेरा टारगेट है BIOLOGY के 2 चैप्टर्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री का एक चैप्टर। भले ही मैं कुछ दिन डेली के टारगेट टाइम पर कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन मेरे वीकली टारगेट की डेडलाइन कंप्लीट हो जानी चाहिए, जिसके लिए हो सकता है किसी एक दिन मुझे दुगने टारगेट्स रखते हुए तैयारी करनी पड़े, लेकिन जब मेरे पास वीकली टारगेट्स की डेडलाइन होगी तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि पूरे वीक में जितने भी टारगेट्स रखे हैं टाइम पर मेरे कंप्लीट हो जाए। तो वीकली टारगेट्स रखने हैं, उन्हें डेली टारगेट्स में डिवाइड करना है। किसी दिन डेली का टारगेट कंप्लीट ना हो पाए तो वीकली टारगेट की डेडलाइन तुम्हें कहेगा अगले दिन थोड़े से ज्यादा टारगेट रख भाई, लेकिन वो वीकली टारगेट कंप्लीट हो जाना चाहिए। हर दिन तुम जो कुछ भी पढ़ोगे रात को सोने से पहले उसका डेली रिवीजन तुम लोग करोगे। Weekly revision, 15 day revision, monthly revision के भरोसे नहीं रहोगे। अगले 21 दिन तक भले ही तुमने बहुत कम टॉपिक्स पढ़े, लेकिन उन कम टॉपिक्स को भी तुम्हें रात को रिवाइज करके सोना होगा। जितने भी टॉपिक्स तुम पढ़ रहे हो उन टॉपिक्स से रिलेटेड एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस जरूर प्रैक्टिस करोगे। बच्चों, NEET2024 के latest syllabus based NCERT based notes plus topic wise NCERT based questions के लिए आप लोग PHYSICSWALLAH की ऑब्जेक्टिव एनसीईआरटी पंच बुक यूज कर सकते हैं। बच्चों, फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY तीनों सब्जेक्ट्स के लिए बुक्स अवेलेबल हैं। इन बुक्स में आप लोगों को ओल्ड एनसीईआरटी में जितने भी चैप्टर्स टॉपिक्स मेंशन थे वो सभी टॉपिक्स भी दिए हुए हैं, क्योंकि क्या हो रहा है ना, कुछ कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट में वो सारे टॉपिक्स ही पढ़ाए जा रहे हैं जो कि न्यू एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं, क्योंकि उन कोचिंग में टीचर्स का ये मानना है कि बेसिक नॉलेज के लिए पुराने डिलीटेड टॉपिक्स की नॉलेज भी होनी चाहिए। तो इस बुक में आप लोगों को रिवाइज्ड कॉन्टेंट नाम से रैशनलाइज्ड टॉपिक को हाईलाइट किया हुआ है। अगर आपको लग रहा है आपको कंप्लीटली न्यू एनसीईआरटी बेस्ड पढ़ना है तो आप लोग वो सभी टॉपिक्स ना पढ़े जिनके आगे रैशनलाइज कंटेंट मेंशन किया हुआ है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार बेसिक नॉलेज के लिए मुझे जैसे व्हाट इज लिविंग टॉपिक भी पढ़ना जरूरी है, कुछ टॉपिक जो कि न्यू एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन मैं पढ़ना चाह रहा हूँ नॉलेज के लिए, तो आप लोग वो चीज भी पढ़ सकते हो। NCERT based topic wise notes दिए हुए हैं, NCERT based topic wise one liner type MCQs, match the following type MCQs, statement based questions, assertion reason type questions, plus NEET के प्रीवियस 5 ईयर क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं। इसी के साथ NEET के प्रीवियस 11 ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप PHYSICSWALLAH की ही 11 ईयर सॉल्व बुक यूज कर सकते हैं। एक सिंगल किताब है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY के हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो PHYSICSWALLAH की इन बुक्स का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रही हूँ। इसके अलावा कभी भी PHYSICSWALLAH ऑनलाइन ज्वाइन करने के सोचे बच्चों तो मेरा कोड BIO150 यूज करिएगा, आप लोगों को इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। तो जब आप लोग अपने डेली के टारगेट्स में से टॉपिक वाइज क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर चुके होंगे, डेली का रिविजन भी कर चुके होंगे, तो 100% रिजल्ट आप लोगों को खुद ब खुद दिखने लगेगा। हर दिन मिनिमम 15 मिनट्स अपनी सेहत के लिए भी देंगे, जिसके लिए अगर तुम्हें लग रहा है मुझसे योगा एक्सरसाइज नहीं हो पाएगी तो कम से कम 15 मिनट की वॉक जरूर करना। कहते हैं हर दिन मिनिमम 10,000 स्टेप्स चलना जरूरी है अगर आपको अपनी बॉडी को हेल्दी रखना है। तो चाहे तुम कमरे में ही चलो, बैल्कनी में चलो, छत में चलो, लेकिन मिनिमम के 10,000 स्टेप्स की वॉक तुम्हारी होनी चाहिए। ये सेहत ही अच्छी नहीं रही तो प्रेपरेशन 100% रिजल्ट के साथ कैसे होगी बच्चे। मिनिमम 15 मिनट्स आप अपनी हेल्थ को देंगे और अगले 21 दिन तक अपने स्क्रीन टाइम का ट्रैक रखेंगे। 21 दिन तक ट्रैक रखो, पढ़ाई के अलावा हर दिन में कितने घंटे तक फोन यूज करता हूं, ये तुम्हें आईना दिखाएगा कि सच में मैं एक सीरियस NEET एस्पिरेंट हूं या फिर नहीं। Biggest task under 21 days challenge. मेरा एक टेलीग्राम चैनल है BIOLOGYATEASE नाम से, जहां पर मैंने आप लोगों को NEET BIOLOGY syllabus से हर एक चैप्टर से एमसीक्यूज की पीडीएफ्स प्रोवाइड कराई हुई है। आप लोग अगले 21 दिन में कोई भी 5 चैप्टर्स जो कि आपने पहले के पढ़े हुए हैं उन 5 चैप्टर्स को सेलेक्ट करिए। हर एक चैप्टर से मेरे टेलीग्राम चैनल से 3 पीडीएफ फाइल डाउनलोड करिए। आप लोग टोटल 15 पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर रहे होंगे मेरे टेलीग्राम चैनल से। हर एक पीडीएफ में आप लोगों को मिनिमम 50 क्वेश्चंस मिलेंगे। इन शॉर्ट आप लोग अगले 21 दिन तक इन 5 चैप्टर से टोटल मिनिमम 750 क्वेश्चंस कर रहे होंगे। तो आपका 21 डेज चैलेंज का सबसे बड़ा टास्क मैं चाहती हूँ जो कि आप कंप्लीट जरूर करें। कोई भी 5 चैप्टर चूज करें, उनके क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम से डाउनलोड करें। इन टोटल 5 चैप्टर्स में से लगभग 750 क्वेश्चंस जो आपको मिलेंगे उनको आप लोग सॉल्व करें। देखें कौन से क्वेश्चंस आपके गलत जा रहे हैं, जो क्वेश्चंस गलत गए हैं उनसे रिलेटेड टॉपिक्स को आप लोग रिवाइज करें। NEET BIOLOGY के डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए मेरे NEET BIOLOGY short desi trick videos देखिएगा बच्चों। जेनेटिक्स के टॉपिक्स को समझने के लिए मेरी जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन के वीडियोस चेक करिएगा। 59 सेकंड्स के शॉर्ट्स जो मैं अपलोड कर रही हूँ उनके जरिए क्विक रिवीजन करिएगा। फ्रॉग टॉपिक का इजी एक्सप्लेनेशन मैंने मेरी शॉर्ट्स वीडियोस में दिया हुआ है, मेरे चैनल की फ्रॉग वाली प्लेलिस्ट पे जरूर चेक करें। Mention it in the comment section of this video, I accept 21 days challenge for NEET 2024। Mention it in the comment section, I accept 21 days challenge for NEET 2024. Thank you so much for watching this video, and if you like it, make sure you hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.